तो देखिए मेरे terrace garden में ये नेनुआ लगे हुए हैं। मेरे को जो भी डब्बा मिला है उसी में मैंने ये पेड़ पौधे अपने लगा रखे हैं। तो देखिए मैंने एक बोरे था उसमें मैंने ये पालक लगाया है और ये डब्बों में मैंने बैगन लगाए हुए हैं। ये दो तरह के बैगन हैं, एक तो ये ग्रीन और वाइट जैसे हैं और ये पर्पल कलर के बैगन लगे हुए हैं। तो देखिए इस डब्बे में कितने बढ़िया से ये बैगन ग्रो कर रहे हैं और ये बड़े हो गए हैं। अब हम इनको हार्वेस्ट करेंगे। ये मेरी मिर्च भी लगी हुई है, ये फूल खिले हैं। तो चलिए, नमस्ते दोस्तों, Anju Ji के terrace garden में आपका स्वागत है। तो देखिए ये बैगन लगे हुए हैं, तो हम इन बैगनों को हार्वेस्ट करते हैं। तो देखिए कितने बढ़िया ये पर्पल कलर के बैगन लगे हुए हैं। एक एक करके हम इनको तोड़ लेते हैं। कितने दिनों से मैंने इनको छोड़ रखा था कि थोड़े और बड़े हो जाएंगे तो मैं इन्हें तोड़ूंगी, तो आज ये मैं इनका हार्वेस्ट कर रही हूँ। तो देखिए कितने बढ़िया ये बैगन हुए हैं। तो इनको मैंने तोड़ लिए हैं। एक बैगन और लगा है, इसे भी तोड़ लेते हैं। तो देखिए कितना अच्छे से हमारे एक टाइम की सब्ज़ी बन जाएगी। तो ये नेनुआ भी लगे हैं, काफ़ी दिनों से नेनुआ हमारा लग रहा है। पत्ते इसके पीले हो गए हैं, पुराना पेड़ पौधा हो गया है, फिर भी ये फल रहे हैं। ये देखिए पालक लगाए हैं हमने ये बोरों में, तो ये बोरे में ही ये पालक इतने सारे हुए हैं, तो इनको भी हम कट कर लेते हैं। बोरो है और इसमें मैंने लहसुन लगाया हुआ है। तो हम सभी को ये जो बड़े पत्ते हैं इनको हम कट कर ले रहे हैं। तो देखिए कितनी सारी हमारी सब्जियां हो गई हैं एक टाइम की। तो देखिए हमने terrace garden से कौन-कौन सी सब्जियां तोड़ा। ये पालक, ये नेनुआ दो निकल गए और ये वाइट वाले बैगन हैं देखिए, और ये हमारे वाइट बैगन है, ये पर्पल कलर के बैगन हैं और नेनुआ पालक है। तो इतने सारे हमारे terrace garden से ये सब्जियां निकल गई हैं। हफ्ते पंद्रह दिन पे इतनी सब्जियां हमें मिलती रहती हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।